Good morning dear students. I am sanjesh kirar and I am going to teach you the third chapter of class fifth, that is the Great Banyan. Great means होता है महान और बनियान मीन्स होता है बरगद का पेड़। यहाँ कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। Two questions are given here. Name some trees that you find around you. कुछ पेड़ों के नाम बताइए जो आपके आसपास पाए जाते हैं। सेकंड है which one do you like the most, और कौन सा पेड़ आपको सबसे ज़्यादा पसंद है। आज हम पढ़ेंगे the Great Banyan, Great Banyan के बारे में। यहाँ दिया गया है just as old man are the most gentle, जिस प्रकार बुजुर्ग व्यक्ति होते हैं ना, वो क्या होते हैं, मोस्ट जेंटल होते हैं, बहुत विनम्र होते हैं। So are big trees the most friendly, इसी प्रकार बड़े जो पेड़ होते हैं वो भी क्या होते हैं, बहुत फ्रेंडली होते हैं। The banyan is possibly the biggest and friendliest of all our trees. Banyan का जो बरगद का पेड़ है वो सभी से बड़ा और सबसे ज़्यादा फ्रेंडली ट्री होता है संभवतः। We do not see many banyan trees in our cities nowadays. आजकल हम, नाउडेज मीन्स होता है आजकल, आजकल शहरों में हम लोग ज़्यादा बनियान ट्रीज देखने को हमें नहीं मिलते हैं। These trees require plenty of space to spread themselves out. ये जो प्लेंटी मतलब होता है पर्याप्त, बरगद के जो पेड़ होते हैं ना, इनको पर्याप्त स्पेस चाहिए होता है फैलने के लिए। एक जगह होते हैं, ये क्या है, इनका आकार बहुत बड़ा होता है, इसलिए इन्हें पर्याप्त स्पेस की आवश्यकता होती है। But in our overcrowded cities, लेकिन हमारी ओवर क्राउडेड सिटी है, भीड़ भाड़ वाला शहर है, शहरों में, where there is a barely enough living space for people, जहाँ पर मुश्किल से ही लोगों को रहने के लिए पर्याप्त स्थान मिलता है। It is too hard to find a full grown banyan tree, मतलब शहर में, सिटीज़ में, ओवर क्राउडेड सिटीज़ में पूरा कंप्लीट बनियान का ट्री मिलना मुश्किल ही है। After all a full grown banyan tree takes up as much space as a three storage building. एक पूरा फुल बनियान ट्री जो होता है ना, वो लगभग तीन स्टोरेज बिल्डिंग के बराबर स्पेस लेता है। तीन मंजिल बिल्डिंग जो होती है ना, उसके बराबर स्पेस लेता है एक पूरा बरगद का पेड़। ऑफ ऑफकोर्स बेशक, spacious parks have banyan trees and every village has at least one. Spacious means होते हैं विशाल, विशाल जो पार्क होते हैं उनमें बनियान ट्रीज होते हैं और लगभग हर गांव में कम से कम एटलीस्ट वन ट्री ज़रूर होता है, क्योंकि विलेजेस में ये माना जाता है कि बनियान ट्री की हमें पूजा करना चाहिए, भगवान से तुलना की गई है बनियान ट्री की।
The banyan trees the banyan tree has what are called aerial roots. Banyan tree में क्या होती हैं? एरियल रूट्स होती हैं। ऐसे मान लीजिए एरियल मतलब घुंघराले टाइप में, जटाएँ टाइप में रूट्स होती हैं। That is its branch branches drop to the ground, take roots again and send out more branches on their own. होता क्या है, आपने बरगद का पेड़ देखा होगा, उसमें एरियल रूट्स लटकी रहती हैं, वो फिर ज़मीन में जाती हैं और फिर वहाँ से एक नया पौधा निकलता है, ब्रांचेस फिर उसकी ब्रांचेस निकल जाती हैं, तो वो क्या है, फिर एक कंप्लीट पेड़ बन जाता है। फिर ऐसा ही फिर ब्रांचेस दूसरे, फिर एरियल रूट्स निकलती हैं, फिर नीचे जाती हैं, फिर पौधा बन जाता है। तो इस प्रकार से आपने देखा होगा बरगद का पेड़। देयरफॉर इसलिए after some years the tree forms a forest of its own which is too big to be seen at once. इस प्रकार बार बार एरियल रूट्स नीचे जाती हैं, फिर ज़मीन से फिर वो ज़मीन में चली जाती है, फिर उसकी ब्रांचेस निकलती हैं, फिर उसकी शाखाएँ जो ब्रांचेस निकलती हैं उसमें फिर एरियल रूट्स निकलती हैं। इस प्रकार से क्या है, बहुत बड़ा विशाल पेड़ बन जाता है। No wonder the banyan was chosen. कोई आश्चर्यजनक बात नहीं है, बनियान को किसके लिए चूज़ किया गया था? To stand for the hair of Lord Shiva. इसके क्या तुलना की गई थी, जैसे कि लॉर्ड शिवा जो है ना, भगवान शिव के बालों से इसकी तुलना की गई थी। The aerial roots, the aerial roots of the banyan, हम the aerial roots of the banyan are like pillars supporting a great building. जो एरियल रूट्स होती हैं बनियान ट्री की, वो कैसी होती हैं, जैसे एक बड़ी बिल्डिंग में सपोर्ट के लिए पिलर्स होते हैं ना, उस प्रकार ये बनियान ट्री में एरियल रूट्स होती हैं। The children use these roots as swings and enjoy swinging. ये जो रूट्स जो होती हैं एरियल रूट्स, बच्चे जो होते हैं इनके झूले के रूप में यूज़ करते हैं इनको, पक-, इन, और इनको, इनको झूलने, इन झूले के रूप में यूज़ करते हैं और पकड़कर इनसे झूलते हैं और इनसे इंजॉय करते हैं। If you destroy the pillars the building will fall and so will the banyan. जिस प्रकार से यदि किसी बिल्डिंग के पिलर्स को आप डिस्ट्रॉय कर देंगे तो बिल्डिंग ऑटोमेटिकली गिर जाएगी, ऐसे ही बनियान पेड़ के साथ है, बनियान ट्री के साथ में है, अगर उसकी एरियल रूट्स अगर काट देंगे आप तो वो भी ऑटोमेटिक गिर जाएगा। Because its main trunk is not very deeply rooted. लेकिन होता क्या है, जिसकी मेन ट्रंक जो होती है ना, वो ज़्यादा गहराई तक नहीं जाती है, इसलिए अगर ये नहीं होंगी एरियल रूट्स तो वो ट्री फॉल हो जाएगा, गिर जाएगा, टूट जाएगा। It needs plenty of space to put out its supporting roots. इसके लिए पर्याप्त स्पेस की आवश्यक रह, रखता रहती है।
स्पेस की, इनकी रूट जाने के लिए। The gardens and busy road sides will not do because it needs twice the space the other trees need. जिस प्रकार क्या गार्डन होते हैं और रोड साइड होते हैं, इनको वहाँ पर लगाया नहीं जाता, जा सकता, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्पेस लगता, लेते हैं, ठीक है। अन्य पौधे, अन्य पेड़ जो होते हैं, पेड़ पौधे, वो कम स्पेस लेते हैं, लेकिन ज़्यादा स्पेस लेते हैं, इसलिए इन्हें गार्डन्स में और रोड साइड, रोड के किनारे किनारे लगाना इनको संभव नहीं है। This tree should not be planted close to house. ये जो ट्री है इसे किसी घर के पास में, पास से सट कर नहीं लगाना चाहिए, पास में नहीं लगाना चाहिए। अदरवाइज़ अन्यथा होगा क्या, you might find a branch growing through your bedroom wall. आप क्या पा सकते हैं, एक ब्रांच शाखा growing through your bedroom wall, आपके बेडरूम वॉल से होते हुए शाखा आपके, आपकी बेडरूम वॉल से, वॉल मतलब बेडरूम की दीवार से होते हुए शाखा आपके मकान के अंदर आ जाएगी। मतलब होगा क्या कि वो शाखाएँ आपके मकान में आ जाएंगी। It is, it is always cool, dark and shady beneath a banyan tree. होता क्या है, जो बनियान का ट्री होता है वो कूल होता है, डार्क होता है और सैडी छायादार वृक्ष होता है। And it is a good tree for climbing, और इस पेड़ पर आसानी से चढ़ा जा सकता है। You can climb its branches without much difficulty, बिना इसकी शाखाओं पर आप आसानी से बिना कोई परेशानी के चढ़ सकते हैं। And there is no danger of falling off, और गिरने का भी कोई खतरा नहीं रहता है। It is also one of the most comfortable trees to sit on, और इस पर ये बहुत कंफर्टेबल ट्री है जिस पर आप आराम से बैठ सकते हैं। One can lean against the broad trunk, broad trunk जो रहती है उसके से व्यक्ति कोई भी लीन मतलब उससे झुककर वो आराम से लेट सकता है। And read a book and nobody will trouble you, और आराम से किताब पढ़ सकता है, कोई भी व्यक्ति आपको ट्रबल परेशान नहीं करेगा। For you will be completely hidden by the broad shining leaves, और आप जो ब्रॉड शाइनिंग लीव्स होती हैं, बरगद के पेड़ की जो पत्तियां होती हैं, उससे आप कम्प्लीटली ढक जाओगे, ऐसा लगेगा कि अंदर कोई है ही नहीं है। The banyan is also very hospitable, banyan बहुत हॉस्पिटेबल रहता है। Apart from boys and girls it gets a large number of other visitors like birds, squirrels, insects and flying foxes. ऐसे मान के चलिए कि यहाँ बॉय और गर्ल ही यहाँ इस पर खेलने नहीं जाते हैं, बल्कि बहुत सारे विजिटर्स इस पर आते हैं। कौन-कौन से आते हैं? इस पर पक्षी भी आते हैं, स्क्वायरल्स, गिलहरियाँ भी आती हैं, इंसेक्ट्स भी आते हैं और फ्लाइंग फॉक्सेस भी इस पर आती हैं। Many interesting creatures actually live in the tree, बहुत सारे इंटरेस्टिंग रुचिकर क्रिएचर्स प्राणी इसमें रहते हैं। Which is full of dark private corners, उसमें बहुत सारे डार्क, डार्क प्राइवेट कॉर्नर्स होते हैं। Just right for different kinds of tenant, tenants मतलब होता है किराएदार। डिफरेंट टाइप के जीव जंतुओं के लिए उसमें काफ़ी स्पेस होता है। The banyan is rather like a hotel in which a number of different families live together without troubling each other. क्या है कि बनियान के ट्री की तुलना किससे की गई है? एक प्रकार से होटल से की गई है, ठीक है, जिसमें बहुत सारे रूम होते हैं, बहुत सारी फैमिलीज अलग-अलग रहती हैं, लेकिन एक दूसरे को वो डिस्टर्ब नहीं करती। जैसे कि एक होटल मान लीजिए, होटल में बहुत सारे रूम हैं, बहुत सारी फैमिलीज अलग-अलग रह रही हैं उसमें, लेकिन वो एक दूसरे को डिस्टर्ब नहीं करते हैं। ऐसे ही इस पेड़ पर बहुत सारे पक्षी रहते हैं, स्क्वायरल्स रहती हैं, इंसेक्ट्स रहती हैं, फ्लाइंग फॉक्सेस रहती हैं, वो रहती हैं लेकिन एक दूसरे को डिस्टर्ब नहीं करते। While its young leaves are still pink and soft, इसकी लीव्स जो होती हैं, पत्तियाँ, वो पिंक रहती हैं और सॉफ्ट रहती हैं, ठीक है। They are visited by they are visited by the delicate map butterfly which leaves her eggs in their care. होता क्या है, बटरफ्लाई वहाँ पर आती हैं और वो वहाँ पर एग्स रख देती हैं उन पत्तों पर, उसके पत्तों पर। And the little stuffed squirrel come searching for the sweet and sticky honey on them. और क्या होता है, जो स्क्वायरल रहती है वो क्या है, गिलहरी, वो हनी की तलाश में यहाँ पर घूमती है, ठीक है। So the friendly banyan offers something to every visitor. इस प्रकार से क्या है कि बनियान का जो ट्री है ना, वो हर विजिटर को कुछ ना कुछ प्रदान करता है। इनफैक्ट वास्तव में it is these imprints, imprints मतलब होती हैं इमेज, ये वो इमेजें होती हैं in the minds of the people, लोगों के दिमाग में वो इमेजें होती हैं, वो फोटो होते हैं, that make the banyan immortal, जो क्या है इमोर्टल, इमोर्टल मतलब अमर, जो बनियान ट्री को क्या बनाते हैं, अमर बनाते हैं। Even there is a popular belief which has its roots in mythology that a banyan is god and people worship it. ऐसा एक विश्वास है कि बनियान के ट्री को गॉड मानते हैं लोग और उसकी पूजा करते हैं। That's why the banyan has always been regarded as a sacred and surviving member of the society and not just a tree. इस प्रकार से बनियान के ट्री को पवित्र और surviving member of the family of the society, society के सर्वाइविंग मेंबर्स के रूप में माना जाता है, and not just a tree, और केवल उसे एक पेड़ ही नहीं माना जाता है। इस प्रकार से आज मैंने आपके लिए Class fifth का थर्ड चैप्टर पढ़ाया, जो है the great banyan, और आपको पूरा क्लियर समझ में भी आ गया होगा। और यदि कोई डाउट है तो ग्रुप में आप कमेंट कीजिए, मुझे बताइए, ठीक है? And I will clear your doubts, ठीक है? इसमें बनियान ट्री के बारे में बताया गया है कि बनियान ट्री किस प्रकार से हमारे लिए हॉस्पिटेबल है, ठीक है? किस प्रकार से उस पर पक्षी रहते हैं, सब लोग एंजॉय करते हैं, ठीक है? ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं, ठीक है my dear students, all the best, have a nice day and see you in the next video. Thank you.